नमस्ते दोस्तों मेरा नाम है विक्रम और आप देख रहे gold IQ दोस्तों आज की इस विडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि अगर आप gold सेल करते हैं यानि की gold बेजते हैं मैं यहाँ पर exchange की बात नहीं कर रहा हूँ जब हम लोग गोल्ड जो है एक्सचेंज करके नया गोल्ड खरिते हैं इसकी मैं बात नहीं कर रहा हूँ जब हम प्रॉपरली गोल्ड बेजते हैं और उसके बदले में हम लोग पैसे लेते हैं तो इसका calculation कैसे किया जाए तो देखिए दोस्तों इसका एक simple सा formula है जो मैं यहाँ पे बाजो में screen पे आपको लिखके बता दूँगा लेकिन आप लोगों को मैं समझाने की भी कोशिश करता हूँ तो देखिए दोस्तों मानके चले आपके पास जो gold है उसके gram इज आपको सबसे पहले पता होने चाहिए उसके बार में आज के जो gold के rate है मानके चले 49,000 जो है आज का gold का rate है और आपके पास 10 gram gold है तो आप लोगों को क्या करना है 10 gram into 49,000 करना है मतलब 10 gram को गुना करना है 49,000 से अब जो भी amount आएगा उस amount को जो है आपके gold की जो purity है उससे आप लोगों को into कर देना है जैसे कि मान के चलिए आपका gold है 49,000 रुपे 10 gram का लेकिन उसकी purity जो है 80% है तो 80% को आपको 49,000 into 80% कर देना है या फिर आप लोग एक काम और कर सकते है 49,000 divided by 100 into 80 अगर आपके gold की purity 80% है तो into 80 कर सकते है 90 है तो 90 कर सकते है 92 है तो 92 कर सकते है तो दोस्तो यह है एक simple सा formula अब इसके बाद में आपके gold की value निकलके आपके सामने आ जाईगी अब दोस्तो जब आपका gold की value आपके सामने निकलके आगे इसके बाद में जो है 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 डिडक्शन करते है कोई 3% करता है कोई 5% करता है कोई 7% करता है अभी reduction क्यों करते हैं क्योंकि देखिए वो आपका gold buy कर रहे हैं जो कि अभी बिगने वाला नहीं है उनको या तो उसको mail करके आपसे buy करना है या फिर उसको mail करने के बाद में फिर से जो है उसका jewelry बनाना है उसके बाद में उसको sale करना है या फिर उसी gold को उसको किसी दुसरे को बेचना है तो इस process में जो है टाइम लग सकता है इसके लिए जो है जो है इसमें deduction करते हैं अब यह हर जगा अलग अलग deductions होते हैं और जिस हिसाब से jeweler को फरवड़ेगा खरीदना तो वो खरीदेगा जैसे मन के चली हमारे पास कोई चीज है हम उसको sold out करना चाहते हम लोगों ने उसकी price यह decide की हुई है लेकिन सामने वाला भी अपना एक bargaining power रखता है कि वो जो है आप से इतने में खरीद सकता है जो उसकी capacity है तो आप समझ बाद में आपके पास एक और option होता है दोस्तों कि आप लोगों को gold की purity भी नहीं पता उसके ग्रामेज भी नहीं पता तो आप लोगों को कैसे पता चलेगा कि आपके gold की actual price क्या है तो इसके लिए एक सबसे अच्छा और सरल उपाई यह है कि आपके आसपास जहां पे भी gold loan प्रोवाइड किया जाता है किसी भी bank में या फिर अलग-अलग संस्ता है जो gold loan प्रोवाइड करती है वहाँ पे आप जा सकते है और आप यह कह सकते है कि हमें इस gold का valuation निकालना है कि हम लोग को कितने तक का gold loan मिल सकता है अब यहाँ पे समझने वाली चीज यह है कि वहाँ आप एक वैलिएटर रहता है जो gold की जोएलरी की valuation करता है उसको वह gold खरीदना नहीं है इसके लिए वह gold की value आपको exact निकाल के देगा बकायदा कैरेट मिटर में उसकी purity check होगी उसके ग्रामेट चेक होगे उसके बाद में आपको एक valuation दी जाएगी उसका 50% जो है loan approve किया जा तो वीडियो को like कीजिए दोस्तों के साथ share कीजिए और चैनल पे नए हो तो subscribe जरूर कीजिएगा आज के लिए बस इतना ही thank you